हेलो दोस्तों, नमस्कार और एक और वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम कर रहे हैं अरिथमेटिक प्रोग्रेशन का हमारा क्वेश्चन नंबर वन बी, जिसके अंदर इस तरीके से एक एक दो दो मार्क के क्वेश्चन दिए हुए हैं। मेरे ख्याल से एक ही मार्क के क्वेश्चन होंगे ये। And let's start with the first question. बहुत ही आसान है। Decide whether the given sequence is an AP. तो गिवन सीक्वेंस क्या है, अब मैं थोड़ा सा मेथड पे जोर दूंगा क्योंकि मेथड नहीं की तो आपको नहीं मिलेंगे मार्क्स। तो गिवन सीक्वेंस है two comma four comma six comma eight comma dot dot dot. तो फिर क्या हो जाएगा यहाँ पे d इक्वल टू, पहले आप लिख लीजिए टी वन क्या है, टी टू क्या है, टी थ्री क्या है और टी फोर क्या है, ये चारों चीजें लिख लीजिए। तो therefore d equal to T two minus T one, four minus two, two. D हो जाएगा T three minus T two, ये हो जाएगा सिक्स माइनस फोर, ये भी two. D equal to T four minus T three, ये हो जाएगा एट माइनस सिक्स, ये भी हो जाएगा two. Here d equal to two which is constant, हमें d एक कांस्टेंट मिल रहा है ना हर जगह। So therefore the given sequence is an AP. Given sequence is an AP. इस तरीके से सॉल्व करना होता है इसको। चलो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। Find A and D for an AP one four seven ten. तो गिवन एपी क्या है? Given AP is one four seven ten dot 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 dot. इसके लिए हमें ए निकालना है, तो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा टी वन, वो हो जाएगा वन, और टी टू हमारे पास फोर है, टी थ्री हमारे पास सेवन है, टी फोर हमारे पास टेन है, तो डी हो जाएगा T two minus T one equal to four minus one equal to three, और D equal to T three minus T two equal to seven minus four equal to again three, D equal to T four minus T three equal to ten minus seven equal to three. ये बार बार लिखना जरूरी होता है। तो फर्स्ट टर्म है हमारा वन और कॉमन डिफरेंस है थ्री, तो ए का वैल्यू और डी का वैल्यू आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्ड हो गया, हाँ थर्ड अभी लिखना है। Write the formula of the sum of first n terms for an AP. तो हमें पता है एस एन का पहला फॉर्मूला क्या होता है, sum of first n terms, वो होता है n upon two, n upon two, two A plus N minus one into D. और ये सिर्फ इतना लिखे तो आपको पूरा मार्क नहीं मिलेगा, आपको लिखना पड़ेगा where, where S N equal to sum of first n terms, ठीक है, सारी चीजें लिखनी पड़ेगी। N equal to number of terms और you can say N terms. फिर उसके बाद ए हो जाएगा फर्स्ट टर्म, डी हो जाएगा कॉमन डिफरेंस, ठीक है, पूरा लिख लेना। और, और कुछ बचा है यहाँ पे नहीं, तो इस तरीके से लिखना पड़ेगा आपको। और एक और फॉर्मूला होता है, एस एन होता है N upon two T one plus T N, जहां पे एस एन आपको पता है क्या है, अ, एन आपको पता है क्या है, टी वन क्या है, टी वन है फर्स्ट टर्म और टी है, टी एन है nth term. Is it clear? ऐसे लिखना होता है आपको। चलो फोर्थ क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। What is the fourth question? Let us see. Find T N if A is equal to 20 and D is equal to 3। तो A is equal to 20 दिया है, D equal to 3 दिया है, गिवन है। तो कुछ लोग है ना अभी छोड़ देते हैं इस क्वेश्चन को, क्योंकि T N equal to A plus N minus one into D, भैया हमारे पास एन की वैल्यू ही नहीं है, फिर कैसे करेंगे? कुछ लोग बोलेंगे भाई इसको ये जो आंसर है ना ये हमेशा एन के फॉर्म में आएगा। कैसे आएगा मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे 20 plus N minus one into three है, एन माइनस वन ऐसे ही छोड़ो क्योंकि उसको कुछ नहीं कर सकते, तो हो जाएगा 20 प्लस, अब इसको ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करो, three into N three N minus one multiplied by three minus का three, twenty minus three seventeen, seventeen plus three N आ जाता है टी एन। इस तरीके से आपका आंसर आएगा, इसके आगे आप सॉल्व नहीं कर सकते इस क्वेश्चन को। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, find T five if A equal to three and D equal to minus three. तो लिख लो भाई, ए इक्वल टू थ्री है, D equal to minus three है, गिवन। तो टी एन होता है A plus N minus one into D, तो टी फाइव हो जाएगा three plus five minus one into minus three is equal to three plus six into minus three, ये हो जाएगा थ्री प्लस थ्री सिक्स जा एटीन, तो माइनस का एटीन, ओके, तो ये हो जाएगा थ्री माइनस एटीन, ये हो जाएगा माइनस का फिफ्टीन, टी फाइव का वैल्यू आ गया है। यार पता नहीं आजकल मैं क्या क्या सिली मिस्टेक्स कर रहा हूँ, आई एम सो सॉरी। यहाँ पे, यहाँ पे मैंने फाइव माइनस वन का सिक्स क्यों लिया मेरे को भी समझ में नहीं आ रहा है घाई घाई में। ओके, फोर होना चाहिए यहाँ पे, तो फोर थ्री सा होता है ट्वेल्व, तो माइनस का ट्वेल्व होगा यहाँ पे, ओके, और ये हो जाएगा थ्री माइनस ट्वेल्व जो कि हो जाएगा माइनस का nine, okay, I am so sorry for that. और चलिए सिक्स्थ क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। So what is the sixth question? हमें दिया हुआ है T N equal to two N minus five, ये हमें दिया हुआ है। तो पहले दो टर्म निकालने, तो भैया क्या करोगे, सीधे सीधे टी वन लिख लोगे, टी वन हो जाएगा two into one minus five, तो एन की जगह वन पुट करोगे ना फर्स्ट टर्म निकालने के लिए, और सेकेंड टर्म निकालने के लिए एन की जगह टू पुट कर दोगे, बस इतना ही है। तो टी वन हो जाएगा two minus five, T one हो जाएगा माइनस का थ्री, और टी टू हो जाएगा फोर माइनस फाइव, तो टी टू हो जाएगा माइनस का वन। ये आ गए दोनों, बहुत ही आसान। सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं। सेवेंथ में क्या दिया हुआ है, find first term of the sequence T N equal to two N plus one, ये हमें गिवन है। इसका फर्स्ट टर्म क्या होगा भाई, टी वन, ये हो जाएगा two into one plus one is equal to टू प्लस वन ये हो जाएगा थ्री, टी वन का आंसर थ्री। <laughs> ये क्या क्वेश्चन दे रहे हैं भाई, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए तो लॉटरी लग जाए बस। Find two terms of the sequence T N equal to three N minus two. तो इसका फर्स्ट टर्म आप निकाल लीजिएगा, बहुत ही आसान है। सेकेंड टर्म मैं निकालता हूँ, तो टी टू हो जाएगा कितना, three into two minus two, ये हो जाएगा सिक्स माइनस टू, ये हो जाएगा फोर। <laughs> ये क्या क्वेश्चन दे दिए भैया, ये क्या है, क्या ये Question bank. ओके, नाइन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन में दिया हुआ है find common difference of AP. तो गिवन एपी क्या दी हुई है हमें, गिवन एपी है 0.9, 0.6, 0.3 डॉट डॉट डॉट। तो भाई हमारा यहाँ पे कॉमन डिफरेंस टी वन आप टी टू और टी थ्री आप लिख लीजिए, ये है 0.9, 0.6, 0.3। तो डी हो जाएगा T two minus T one, zero point six minus zero point nine minus का 0.3। डी हो जाएगा T three minus T two, zero point, uh, three minus zero point six हो जाएगा माइनस का 0.3। तो इसी तरीके से हमें मिलता है कि भाई, अ, कॉमन डिफरेंस है, कॉमन डिफरेंस जो है एपी का वो है minus zero point three. Is it clear? तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। Last question for today's video, भाई अच्छा लग रहा हो लाइक कर दो। Uh, find D if T nine is equal to twenty three and A is equal to seven, A is equal to seven. तो वही फॉर्मूला लगाओ सीधे सीधे, T N equal to A plus N minus one into D. तो टी नाइन हो जाएगा seven plus nine minus one into D, है कि नहीं? सब वैल्यूज पुट कर दिया हमने। तो टी नाइन का हमें वैल्यू दिया हुआ है twenty three, seven plus eight D हो गया, तो एट डी कितना हो गया, twenty three minus seven, seven उस साइड शिफ्ट हो गया, तो वही एट डी हो गया कितना, वो हो जाएगा हमारा सिक्सटीन, अ, और अगर एट डी सिक्सटीन हो गया तो डी हो गया सिक्सटीन अपॉन एट, तो डी हो गया टू। सिंपल। तो इसी तरीके से आज का सेशन होता है खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर टू ए, इसको हम करेंगे अगले सेशन में। Thank you so much for watching. अच्छा लगा हो लाइक कर दो, चैनल पे नए हो अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो। मिलेंगे अगले वीडियो में, अंटिल देन बाय बाय।